हाई फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू संगीतर्स किचे आज की एपिसोड में हम बनाएंगे वेरी यम्मी अंड वेरी डेलिशस चोकोलावा के फ्रेंड्स इसको बनाना बहुत इजी है और यह जादा टाइम भी नहीं लेता 15 तू 20 मिनट्स में रेडी हो जाएगा तो आईए यम में अंड देंस चोकोलावा केक बनाना स्टार्ट करते हैं लेट्स बिगेंड चोकोलावा बनाने के लिए मैंने लिया है मैदा, कोको पाउजर, पाउजर शूगर, बेकिंग पाउजर, बेकिंग सोडा, पिंच ऑफ सॉल्ट, मिल्क और ओल साथ ही लेंगे डार्क चोकलेट के पीसे, step 1, prepare the baking dish, सबसे पहले हम disposable molds को grease करेंगे oil से, और dust करेंगे cocoa powder, ऐसे ही बाकी के molds पी ready कर लेंगे, step 2, prepare the batter, एक बॉल में सीव करेंगे सारे dry ingredients, याने की मैदा, कोको पाउजर, पाउजर, बेकिंग पाउजर, बेकिंग पाउजर, बेकिंग सोडा, पिंच ऑफ सॉल्ट सीव करने के बाद सब को whisker की help से mix करेंगे, अब add करेंगे wet ingredients, जैसे की oil, अच्छे से mix करेंगे, और साथ ही add करेंगे milk, जो की हम batches में add करेंगे, mix it well, make sure, एक lump free batter ready हो, एक lump free and smooth consistency का batter ready है, अब हम batter को molds में पोर करेंगे, make sure आप molds को half ही fill करें, क्योंकि cake खूल कर उपर तक आएगा, now comes the best part, add करेंगे center में dark chocolate के pieces, 2-3 pieces add करेंगे, और इनको अच्छे से dip करेंगे, अब bake करेंगे preheated oven में, at 180 degree Celsius for 12-15 minutes, तो यम्मी चोकोलावा केक ready है, let's dig in, तो friends, अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो, तो मेरे channel को subscribe करना ना भूले, thank you for watching, करेंगे घ।, करेंगे लाइना जर रड़े दिसादी लंगे, добр आपको ये खिसे णिदेट, ज़ जडिए भावे खिसे तेल, इसे करेंगे, लब हो बातार 25ifa करेंगे बाबılar आपको धारे टो तो करेंगे लियेत देल,